स्वागत है आपका Unofficial Karyalay के आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में आपको सिखाऊँगा कि आप कैसे Excel में ऐसे एक सर्च बॉक्स बना के बड़े डेटा में किसी भी वैल्यू को सर्च कर सकते हैं और मल्टीपल क्राइटेरिया दे सकते हैं आप। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करें, कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैंने Excel में एक डमी डेटा क्रिएट कर लिया हुआ है कुछ एम्प्लॉयज़ का यहाँ पर। अब हम इसी डेटा को यूज करके सर्च क्राइटेरिया सेट करेंगे Excel में। तो सर्च क्राइटेरिया को सेट करने के लिए पहले तो हम ये जो हेडर है इस टेबल का उसे कॉपी कर लेंगे और एक नए टैब में पेस्ट कर देंगे। मैंने एक टैब बनाया हुआ है यहाँ पर सर्च नाम से, तो मैं उस टैब में चला जाऊंगा और यहाँ पर उन हेडर्स को पेस्ट कर दूंगा। स्प्रेडशीट की साइड बढ़ा लेते हैं जिस तरह से, और इन सारे कॉलम हेडर्स को मैं थोड़ा एडजस्ट कर लूंगा। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमें एक रेक्टेंगल शेप डालना पड़ेगा जो कि हमारा सर्च बॉक्स के लिए काम करेगा। तो उसके लिए हम पहले इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर इलस्ट्रेशंस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे Shapes का ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रेक्टेंगल्स के सेक्शन में मैं आ जाऊंगा और यहाँ पर मैं एक राउंडेड कॉर्नर वाला रेक्टेंगल सिलेक्ट कर लूंगा। उसको सिलेक्ट करके कुछ इस तरह से यहाँ पर मैं ड्रॉ कर दूंगा। उसके बाद ये येलो पॉइंट को मैं पकड़ के राइट साइड में ड्रैग कर लूंगा तो ये अच्छे से राउंड बन जाएगा। अब शेप फिल में मैं इसे नो फिल कर दूंगा। इसकी जो आउटलाइन है उसे मैं अपने हेडर के कलर में ले लूंगा ताकि थोड़ा हमारा जो template है वो मैच हो कंप्लीटली। अब इस बॉक्स को मैं थोड़ा शेडो इफेक्ट दे दूंगा अच्छा लगने के लिए। शेडो इफेक्ट्स में जाएंगे और मैं ये वाला ऑप्शन चूज कर लूंगा, ऑफसेट सेंटर वाला शेडो। अब नेक्स्ट जो है हमारा जो बॉर्डर है इस, इस शेप का, उसको हम थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर फिर से शेप आउटलाइन पे क्लिक करूंगा, वेट पर आ जाएंगे। ये वन है तो मैं इसे वन एंड हाफ कर लूंगा, थोड़ा थिक कर लूंगा। अब इसके बाद हम इस शेप का डुप्लीकेट बनाएंगे, सिलेक्ट करके कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, इसका एक डुप्लीकेट बन जाएगा। पहले तो हम इसका शेडो इफेक्ट निकालेंगे, तो हम शेप फॉर्मेट में चले जाएंगे, शेप इफेक्ट में जाकर शेडो में जाकर नो इफेक्ट कर देंगे। इसका शेप भी थोड़ा चेंज कर लेंगे, तो एडिट शेप में जाएंगे, चेंज शेप, और यहाँ पर मैं सेकंड लास्ट ऑप्शन सिलेक्ट कर रहा हूँ रेक्टेंगल के अंडर का, टॉप कॉर्नर राउंडेड वाला। उसके बाद इसे हम रोटेट करेंगे, तो रोटेट पर क्लिक करेंगे और रोटेट लेफ्ट 90 डिग्री पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसका साइज थोड़ा छोटा कर लेंगे हम, फिर ड्रैग करके यहाँ इस कॉर्नर पे हम सेट कर लेंगे। इसे यहाँ पर सेट करने के बाद हम शेप फॉर्मेट में आ जाएंगे और इसका आउटलाइन यहाँ से हम रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर नो आउटलाइन सिलेक्ट कर लेंगे और इसे एक शेप फिल दे देंगे थोड़ा डार्क कलर में, तो ये वाला सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इंसर्ट टैब पर आ जाएंगे, इलस्ट्रेशंस पे जाएंगे और यहाँ आइकन्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम सर्च का आइकन ऐड कर देंगे। तो आइकन्स में हम टाइप करेंगे, सर्च करेंगे, यहाँ पर सर्च लिखकर एंटर प्रेस करेंगे, ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे, इंसर्ट का थोड़ा साइज एडजस्ट करके कुछ इस तरह से, और इसे यहाँ पर सेट कर देंगे हम। यहाँ ग्राफिक फिल्स में आ जाएंगे और इसे व्हाइट कलर दे देंगे। इसके बाद कुछ इस तरह से हमारा सर्च बॉक्स जो है वो बनकर रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट हम अपने सर्च बार को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी प्रेस करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे, फिर ड्रैग करके यहाँ साइड में हम इसके पैरेलल इसे सेट कर लेंगे। उसके बाद हम डेवलपर टैब पे आ जाएंगे, यहाँ इंसर्ट के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, text box ActiveX Control पर, और हमारे सर्च बार के अंदर हम इस टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से। इसे ड्रॉ करने के बाद नेक्स्ट हम फिर वापस इंसर्ट में जाएंगे, डेवलपर्स के अंदर ही, और Form Controls के अंदर यहाँ पर ऑप्शन बटन का एक चॉइस है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम उसे ड्रॉ कर लेंगे। बॉक्स के अंदर थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे हम इसे। पहले चेक बॉक्स को हम नेम दे देंगे सर्च फ्रॉम राइट, वापस से एक दूसरा चेक बॉक्स इंसर्ट करेंगे इसके बगल में और इसे नाम दे देंगे हम सर्च फ्रॉम लेफ़्ट का। नेक्स्ट हम एक और चेक बॉक्स इंसर्ट करेंगे और उसे हम नाम दे देंगे सर्च एनीवेयर। इसके बाद हम कंट्रोल क्लिक करके इन तीनों ही चेक बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट में चले जाएँगे, अलाइन पर क्लिक करेंगे और अलाइन टॉप करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली करेंगे। कंट्रोल क्लिक करके हम इस बैकग्राउंड के जो बॉक्स हमने ऐड किया हुआ है उसे भी क्लिक सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद राइट क्लिक करेंगे, ग्रुप का ऑप्शन है यहाँ पर, ग्रुप के ऊपर क्लिक कर देंगे और ये एक ग्रुप बन जाएगा। नेक्स्ट हम अपने सर्च बॉक्स को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, डेवलपर टैब पर जाएँगे, वहाँ प्रॉपर्टीज पर क्लिक करेंगे। प्रॉपर्टीज पर क्लिक करने के बाद हमारे पास एक ऑप्शन आता है यहाँ पर स्पेशल इफेक्ट का। स्पेशल इफेक्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ ड्रॉप डाउन में जाकर हम इफेक्ट फ्लैट पर सिलेक्ट कर लेंगे, इसे क्लोज कर देंगे और साइड में क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं हमें यहाँ पर जो बॉर्डर्स आते हैं सर्च बॉक्स के, वो बॉर्डर्स गायब हो चुके हैं। तो अब ये जानते हैं कि अब ये जो सर्च बॉक्स हमने बनाया है काम कैसे करता है। तो हम इसे फिर से सिलेक्ट करेंगे, प्रॉपर्टीज में चले जाएंगे, यहाँ पर लिंक सेल का ऑप्शन है जो कि ब्लैंक है अभी, तो मैं यहाँ पर बी वन लिख देता हूँ और इसे हम क्लोज कर देंगे वापस से। डिजाइन मोड के बाहर आता हूँ मैं। अब मैं यहाँ पर जो भी कुछ टाइप करूंगा वो बी वन में अपीयर हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ Unofficial Karyalay, तो वहाँ पर टाइप हो जाएगा। मैं सर्च बॉक्स का जो साइज है वो थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि हमें दिखे। मैं फिर से डिजाइन मोड में आ जाता हूँ और साइज थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। ओके, तो कुछ इस तरह से हमारा जो सर्च बॉक्स है वो काम करेगा। उसके बाद देखते हैं कि ये जो हमारी चेक बॉक्स है वो कैसे काम करेंगे। तो पहले तो हम यहाँ पर आ जाते हैं, डिजाइन मोड से बाहर निकलते हैं, राइट क्लिक करते हैं किसी भी एक चेक बॉक्स के ऊपर, फॉर्मेट कंट्रोल का ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे लिंक सेल का ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पर ए वन दे देता हूँ मान लीजिए, और यहाँ पर ओके प्रेस करता हूँ। अब मैं जैसे ही इस चेक बॉक्स को सिलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर वन आ जाएगा, सेकंड बॉक्स को सिलेक्ट करूंगा तो टू आ जाएगा और थर्ड को सिलेक्ट करूंगा तो थ्री आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये काम करेंगे हमारे जो चेक। हमने जो यहाँ पर सेल्स को लिंक किया हुआ है, अब हम दो, इन दोनों ही सेल्स को फॉर्मूला मैनेजर में जाकर कुछ नेम दे देंगे। जैसे कि ये जो है हमारा सर्च टाइप है, क्योंकि हम यहाँ पर जो चेक बॉक्स है इसे हम सर्च टाइप बोलेंगे, और यहाँ पर जो हम टेक्स्ट लिख रहे हैं तो इसलिए हम इसे सर्च टेक्स्ट बोलेंगे। जो बी वन में वैल्यू आ रही है उसे हम सर्च टेक्स्ट बोलेंगे। तो अब यहाँ पर इन्हें नेम देने के लिए हम फॉर्मूला टैब में चले जाएंगे, नेम मैनेजर पर क्लिक करेंगे, न्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे सर्च अंडरस्कोर टाइप, ओके पर प्रेस करेंगे। एक और नया ऐड करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे सर्च अंडरस्कोर टेक्स्ट। अब यहाँ पर वैल्यू हम चेंज करके बी वाली ले लेंगे, बी वन की ले लेंगे और इसे ओके कर देंगे और क्लोज कर देंगे। इसके बाद हम कुछ और नेम्स ऐड करेंगे अपने डेटा जो हमने यहाँ पर डेटा शीट में डाला हुआ है उसके बेसिस पे। तो हम चाहते हैं कि जो हमारा सर्च क्राइटेरिया हो हमारा नेम हो, तो इसके लिए हम नेम के लिए एक नेम दे, नेम दे देंगे नेम मैनेजर के अंदर, और उस नेम के हिसाब से हमारा सारा डेटा है तो उसको हम उसी हिसाब से नेम देंगे। नेक्स्ट हम ये जो नेम है वो डायनेमिकली सेट करेंगे कि अगर आप यहाँ पर नया रिकॉर्ड ऐड करें तो वो भी कंसिडर हो जाए हमारे सर्च बॉक्स में। आप सर्च करो नए रिकॉर्ड को तो वो भी सर्च हो, उस तरह से हम इसे डिजाइन करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे अपने पूरी रेंज के लिए सेट करेंगे। तो यहाँ पर आ जाएंगे अपने सर्च टैब पर, यहाँ पर लिखेंगे इक्वल्स टू और कंप्लीट रेंज को हम सिलेक्ट कर लेंगे एंड तक और इसे फ्रीज कर लेंगे F4 press करके इस कंप्लीट रेंज को और एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद हमारा जो डेटा है कुछ इस तरह से यहाँ पर प्रेजेंट हो जाएगा। अब हम चाहते हैं कि हमारा जो डेटा है वो डायनेमिकली अपडेट हो, जैसे कि हम यहाँ पर कुछ नया लाइन डाले तो ऑटोमेटिकली अपडेट हो। तो उसके लिए हम यहाँ पर कुछ फॉर्मूला में चेंजेस करेंगे अभी। उसके लिए पहले हम यहाँ से 21 को हटा देंगे और जो कंप्लीट फार्मूला है, इसे हम इन्वर्टेड कॉमास में ले लेंगे ताकि एक टेक्स्ट के फॉर्म में आ जाए। उसके बाद एंड में हम यहाँ पर एंड डालेंगे और यहाँ पर फॉर्मूला लिखेंगे काउंट ए। काउंट ए का फॉर्मूला लिख के यहाँ पर हम ब्रैकेट ओपन कर लेंगे। डेटा टैब में आकर हम कंप्लीट ए कॉलम को सिलेक्ट कर लेंगे ताकि यहाँ पर हमारी नई रो जैसे कि ए ट्वेंटी टू भी ऐड हो तो वो भी कंसिडर हो जाए। कंप्लीट बी कॉलम सिलेक्ट करेंगे ताकि हमारा कुछ नया नाम आए बी ट्वेंटी टू में भी तो वो भी कंसिडर हो जाए, इसलिए हम कंप्लीट बी रेंज को सिलेक्ट करेंगे। इसे F4 press करके हम लॉक कर लेंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और एंटर प्रेस करेंगे। अब हमारा जो डेटा है वो स्टार्टिंग में टेक्स्ट फॉर्म में हमने कन्वर्ट कर दिया इन्वर्टेड कॉमास लगा करके, इसलिए हम यहाँ पर इनडायरेक्ट फंक्शन का यूज करेंगे। इनडायरेक्ट लिख के ब्रैकेट ओपन करेंगे और एंड में आकर ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे और मैं फिर से अपनी पूरी रेंज मिल जाएगी यहाँ पर। अब अगर मैं डेटा टैब में जाकर कुछ नया नेम ऐड कर, ऐड करूँ यहाँ पर, जैसे कि मैं लिख सकता हूँ अनऑफिशियल एंटर। अब यहाँ पर हम जाकर देखेंगे सर्च में कि यहाँ पर आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर एक नई लाइन आइटम बन चुकी है अनऑफिशियल के नाम से। हमारी वैल्यूज जीरो है क्योंकि हमने वो इनपुट करी नहीं है, अगर हम इनपुट करेंगे तो वो भी यहाँ पर आ जाएगी। तो नेक्स्ट मैं वापस जाकर यहाँ पर ये लाइन को डिलीट कर देता हूँ अभी के लिए। उसके बाद हमने यहाँ पर फॉर्मूला अपना क्रिएट कर लिया, जिसकी वजह से हमें पूरा डायनेमिक रेंज यहाँ पर मिल रहा है। तो इस फॉर्मूला को मैं कॉपी कर लूंगा। कॉपी करके फॉर्मूलाज में आ जाएंगे, यहाँ पर नेम मैनेजर के ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसे एक नेम दे देंगे होल रेंज, और नीचे हम अपना फॉर्मूला पेस्ट कर देंगे जो मैंने अभी कॉपी किया था, हमारा डायनेमिक रेंज का फॉर्मूला। उसके बाद ओके प्रेस करेंगे और इसे क्लोज कर देंगे। अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर इस फॉर्मूला को डिलीट कर दे रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर सिर्फ इक्वल्स टू होल रेंज लिखूंगा, होल रेंज करके एंटर करूंगा तो ये हमें कंप्लीट डेटा ऑटोमेटिकली यहाँ पर दे देगा। तो हम इसे डिलीट कर देते हैं अभी के लिए और एक नया हम नेम क्रिएट करेंगे। अब नेक्स्ट हम क्रिएट करेंगे सिर्फ नेम के लिए अपने डेटा सेट में, तो हम इसे, इसे भी डायनेमिक रखेंगे। तो उसके लिए हम पहले चले जाएंगे फॉर्मूलाज के अंदर, नेम मैनेजर में चले जाएंगे। यहाँ पर हमने होल रेंज के लिए एक नेम ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, तो इस फॉर्मूला को हम कॉपी कर लेंगे। यहाँ न्यू पर क्लिक करेंगे, नेम में हम नेम लिख देंगे, फॉर्मूला रेफरेंस में हम सेम फॉर्मूला को पेस्ट कर देंगे। अब इसके अंदर एक चेंज हमें करना होगा, वो ये है कि हमारा जो डेटा यहाँ पर सिलेक्टेड है वो ए से एफ तक है और हमारा जो नेम है वो सिर्फ बी में है, तो हम यहाँ से बी टू बी को सिलेक्ट कर लेंगे, सिर्फ ओके प्रेस कर देंगे और इसे क्लोज कर देंगे। अब देखते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। सर्च में आ जाएंगे, नेम पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे इक्वल्स टू नेम, एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर सारे नाम मिल जा रहे हैं, तो मतलब कि ये काम कर रहा है। तो इसे यहाँ पर डिलीट कर देंगे। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर अपना फॉर्मूला एंटर करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम जो फॉर्मूला है वो सर्च फ्रॉम राइट के लिए सेट करेंगे। तो हम यहाँ पर पहले सेल पर आ जाएंगे एम्प्लॉय आईडी के नीचे, यहाँ पर लिख लेंगे equals to filter, bracket open कर लेंगे। एरे आ रहा है तो ये एरे में हम होल रेंज को डालेंगे, कॉमा प्रेस करेंगे, इंक्लूड आ रहा है तो इंक्लूड में हम नेम लिख लेंगे equals to search text, search text, और अगर ये ब्लैंक रहा तो शो ब्लैंक, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर प्रेस कर देंगे। तो आइए देखते हैं कि अब ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। मान लीजिए कि हम यहाँ से एक नेम कॉपी कर लेते हैं, जैसे कि मैंने ये नेम यहाँ पर कॉपी कर लिया। अब यहाँ पर आकर अपने सर्च टेक्स्ट में हम सर्च में पेस्ट कर देंगे तो यहाँ पर हमें उसकी वैल्यूज यहाँ पर मिल जाएंगी।
अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर सिर्फ दो ही लेटर इसके टाइप कर रहा हूँ, पी आर लिख रहा हूँ, तो यहाँ पर हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो इसके लिए हमें थोड़ा फॉर्मूला में चेंजेस करने होंगे। तो पहले हम आ जाएंगे अपने सेल पर जहाँ पर हमने फिल्टर का फॉर्मूला ऐड किया था। इसके बाद हमें लेफ्ट का फॉर्मूला ऐड करना पड़ेगा कि लेफ्ट साइड से अगर हमारे नेम का जो लेंथ है, थोड़ा आगे आ जाएंगे, नेम के आगे कॉमा डाल के लेंथ लिखेंगे, लेंथ है वो सर्च टेक्स्ट के इक्वल रहे तो उसके जितने भी मैचेस हो वो सारे मैचेस हमें दिखा दे। तो इसे सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस कर देंगे। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर पी आर ये दो पहले लेटर हैं इन दोनों नाम के, तो हमें दोनों रिकॉर्ड्स यहाँ पर दिख जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर सिर्फ पी लिखूंगा तो इससे मैचिंग भी सिर्फ दो ही नाम है, इसलिए हमें दो नाम मिल जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर सिर्फ एच लिखूंगा तो एच से मैचिंग दो नाम है और दोनों नाम यहाँ पर हमें मिल जाएंगे। उसके बाद हम अपने फिल्टर के फॉर्मूला को भी एक नेम दे देंगे। तो इस फॉर्मूला को कॉपी कर लेंगे, कॉपी करके नेम मैनेजर पर क्लिक करेंगे, न्यू पर आ जाएंगे और इसे एक नाम दे देंगे सर्च फ्रॉम लेफ्ट। यहाँ पर फॉर्मूला को पेस्ट कर देंगे, ओके प्रेस कर देंगे और इस फॉर्मूला को वापस कॉपी कर लेंगे और नया एक नाम देंगे यहाँ पर और इसे नाम देंगे हम सर्च फ्रॉम राइट का। यहाँ पर उस फॉर्मूला को पेस्ट करेंगे। अब खाली एक ही जो डिफरेंस है वो इसमें आएगा कि हमने यहाँ पर एक लेफ्ट का फॉर्मूला डाला हुआ था, अब उस लेफ्ट के फॉर्मूले को चेंज करके हमें राइट डालना होगा। तो यहाँ पर हम लेफ्ट को हटाकर राइट लिख लेंगे और ओके प्रेस कर देंगे, इसे क्लोज कर देंगे। तो अब चेक करते हैं कि हमारा फॉर्मूला काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए और इसे हटाकर यहाँ पर हम लिख देते हैं सर्च फ्रॉम लेफ्ट। तो सर्च फ्रॉम लेफ्ट कर रहा है तो पहला यहाँ पर जो नाम है हमें जहाँ पे इसे फर्स्ट लेटर ए मिल गया, उसने उसे पिकअप कर लिया। अब इस तरह हम इसे ट्राई करते हैं सर्च फ्रॉम राइट देकर, equals to search from right select करते हैं, एंटर। वैसे राइट में पहला लेटर मिल गया इस नाम में, तो इसने इस नाम को पिकअप कर। तो अब हमारे इन दोनों फॉर्मूला वर्क कर रहे हैं। तो अब फाइनली हम ट्राई करते हैं कि हम सर्च एनीवेयर के ऊपर कैसे फॉर्मूला सेट कर सकते हैं। तो चलिए अब सर्च एनीवेयर के लिए हम फॉर्मूला सेट करेंगे। यहाँ से हम फॉर्मूला को रिमूव कर देंगे। तो उसके लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे इक्वल्स टू फिल्टर का, ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, एरे में हम होल रेंज डाल देंगे, कॉमा लगाकर हम यहाँ पर लिखेंगे नॉट, नॉट फंक्शन ओपन कर लेंगे, फिर इज एरर वाला फंक्शन ओपन कर लेंगे, उसके बाद सर्च फंक्शन लगा लेंगे। यहाँ पर फाइंड टेक्स्ट में हम अपना सर्च, सर्च टेक्स्ट का जो हमने नेम मैनेजर क्रिएट किया था उसे हम सिलेक्ट कर लेंगे, विद इन में नेम को सिलेक्ट कर लेंगे, नेम का जो हमने नेम मैनेजर क्रिएट किया था उसे सिलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। अब मैं इसे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सर्च फंक्शन जो है वो मान लीजिए कि हमने यहाँ पर ए लिखा है, तो सर्च फंक्शन इस ए को पूरे के पूरे डेटा में हमारे सर्च करेगा कहाँ पर है। अगर उसमें कोई एरर है तो इस एरर जो फंक्शन है वो हमें ट्रू या फॉल्स की वैल्यू दे देगा। और नॉट फंक्शन लगाने का ये मतलब है कि हमारे पास कोई भी एरर आए ही ना, अगर वैल्यू है तो वैल्यू आए या फिर कुछ भी ना आए। तो बेसिकली अगर हमारे पास एरर नहीं है तो ये सर्च करेगा जो भी हम टेक्स्ट बॉक्स में लिखेंगे। जैसे कि हमने ए लिख दिया टेक्स्ट बॉक्स में तो वो ए को मैच करेगा नेम के कॉलम में हमारे डेटा शीट में, और उसके हिसाब से यहाँ पर वो डेटा को प्रेजेंट करेगा। तो हम एंटर प्रेस करते हैं और जहाँ कहीं भी उसे ए मिला है उसने उन सारे ही रोज को यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया है। तो इस तरह से हमने सर्च एनीवेयर का भी फॉर्मूला, अब इस फॉर्मूला में हमारा एक, एक पार्ट मिस हो गया है, तो अगर ये एम्प्टी है तो हम उसे एम्प्टी रहने देंगे। दो इन्वर्टेड कॉमर्स डाल देंगे, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो अब हमारा फॉर्मूला यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब आगे, अब नेक्स्ट हम इस फॉर्मूला को भी कॉपी कर लेंगे यहाँ से, कॉपी नेम मैनेजर में जाएंगे, एक नया नेम क्रिएट कर लेंगे और इसे नाम दे देंगे सर्च एनीवेयर। रिफर्स टू में हम उसी फॉर्मूला को पेस्ट कर देंगे यहाँ पर और ओके प्रेस कर देंगे और इसे क्लोज कर देंगे फाइनली। अब फाइनली हम चाहते हैं कि हम यहाँ पर कोई भी चेकबॉक्स सिलेक्ट करें तो उसके हिसाब से हमारा फॉर्मूला रिफ्रेश होना चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ से फॉर्मूला को डिलीट करेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर हम इफ फंक्शन लगाएंगे, equals to if bracket open कर लेंगे, अपने सर्च टाइप को सिलेक्ट करेंगे, if search type is equals to one, comma लगाकर हम इसे वैल्यू देंगे सर्च फ्रॉम राइट, कॉमा लगाकर सेकंड इफ देंगे और यहाँ पर लॉजिक फंक्शन देंगे हम कि if search type is equals to two then search from left, comma लगाकर अगर ये दोनों ही नहीं है तो सर्च एनीवेयर, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमें वैल्यू मिल जाएगी। ये सर्च फ्रॉम लेफ्ट है तो लेफ्ट में ए है पहला, तो इसलिए हमें यहाँ पर अमूल की वैल्यू मिल रही है। अगर मैं इसे सर्च फ्रॉम राइट कर दूं तो यहाँ पर हमें लास्ट में ए मिल रहा है, तो इसीलिए रॉकी रंधावा आ रहा है। अब सर्च एनीवेयर क्रिएट करेंगे तो कहीं पर भी वो ए को सर्च करेगा और हमें वैल्यू यहाँ पर प्रेजेंट कर देगा। तो बेसिकली ये काम कर रहा है। फाइनली हम इस फॉर्मूला को कॉपी कर लेंगे, फॉर्मूला टैब पर आकर के नेम मैनेजर पे चले जाएंगे, न्यू फॉर्मूला क्रिएट करेंगे, इसे हम नाम दे देंगे सर्च डेटा, यहाँ पर फॉर्मूला पेस्ट कर देंगे और ओके प्रेस करेंगे और इसे क्लोज कर देंगे। अब सिंपली हम यहाँ पर सिर्फ इक्वल्स टू सर्च डेटा लिखेंगे, equals to search data, enter press करेंगे और ये ऑटोमेटिकली फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा यहाँ पर। अब फाइनली हम यहाँ पर अपनी जो अटेंडेंस और परफॉर्मेंस स्कोर की वैल्यू है इसे हम परसेंट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो एंड तक हम इस रो कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और फाइव प्रेस करेंगे और ये परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसे कंप्लीटली सिलेक्ट करके हम सेंटर लाइन कर लेंगे थोड़ा अच्छा दिखने के लिए। अब इसे हाइड करने के लिए हम इसका जो फॉन्ट कलर है उसे व्हाइट कर देंगे ताकि वो दिखे ना यहाँ पर। तो दोस्तों आप कुछ इस तरह से सर्च बॉक्स क्रिएट कर सकते हैं अपने Excel फाइल में बिना किसी VBA या कोडिंग की रिक्वायरमेंट के। बस कुछ कुछ ही स्टेप्स फॉलो करके आप शीट्स को बना सकते हैं। इस शीट की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाकर आप इस शीट को डाउनलोड कर सकते हैं प्रैक्टिस पर्पस के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल Unofficial Karyalay को एक्सप्लोर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.